नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिक्का मैरोतरा शुरुआत करते हैं पांच मिनिट में पच्छिस कबरों की दो दिन बाद फिर बदले का मौसम का विजाज पश्मी विक्षोप की सक्रिय होने से हिमपात और बाजिश के आसार कोरोना के खिलाफ देश को मिला एक और हत्यार डीसी जी आई ने सिंगल डोस वाली स्पूतिक लाइट वैक्सीन को दी मन्जूरी केंद सरकार ने खत्म किया वर्क फ्रम होम सभी केंदरिय करमचारियों की शत प्रतीशत उपस्त थी के निर्देश धर्वसंसत में दिये गए बयानों से आरेसेस ने बनाई दूरी संग प्रमुक मोहन भागवत ने कहा अपमान जनक बयान नहीं करते हिंदू विचार धारा के प्रतिनी धित्व अरुनाच्वर प्रदेश में भूकम के तगड़े जटके रियक्टर स्केल पर 4.3 दर्ज करी तीवर्ता अरुविन के जिवाल ने वोटरों से की अपील यूपी में दे एक मौका करेंगे दिली जसका भाजबा के 45 प्रत्याश्यों की एक और लिस्ट जारी दयाशंकर सिंग पर जताया विश्वास सुल्तानपुर में पूर्वांचल एक्सप्रस वेपर आग का गोला बनी कार कारोबारी समेथ तीन जिन्दा चले सचिन पाइलिट को भरोसा यूपी में चौकाने वाले परिणाम देगी कॉंग्रस वेविरानी ने कहा बद नहीं वंचित समाज की सेवा के लिए सक्रियर राजनीती में लोटी हूँ इमरान खान की सरकार को तालिबान से बड़ा जटका अफगानिस्तान से हुए हमले में पाँच पाकिस्तानी सैनिकों की मौत आतंकी हमले में पाँच सैनिक मारे गाए टीटिपी नेली हमले की जिम्मेदारी इमरान खान पहुचे बीजिंग पाकिस्तान को मिली निराशाद चीन से नहीं मिलान नया कर्स यूएन महा सचिवने की चीन के रास्रपती शी जिन पिंग से मुलाकात कई मुद्दों पर हुई चर्चा रास्रपती राजबक्षे ने चली देश भक्ती जगाने की चाल अनिवासियो को लुभाया रोहित शर्मा का नया रिकॉर्ड वन डे में ओपनर की तौर पर रन बनाने के मामले में सहवाक से निकले आगे चीन ने रुमाचव मुकाबले में कॉरिया को हराया 16 साल बाद रिकॉर्ड नौवी बार बनी चैंपियन लदा मंगेशकर को टीम इंडिया ने दीश रधान जली काली पट्टी बांद कर मैदान में उत्रे खिलाडी युजवेंद्र चेहल ने हजारवे वंडे में विक्टो का लगाया श्रताकर निकोला सपूरन को बनाया सवाशिकार पहले वंडे मैच में भारत ने वेस्ट इंडीज को छे विकेट से हराया कोविड नाइटीन को बात देने के बाद काम पर लौटे साउथ की सूपर स्टार चिरन जीवी स्वर कोखिला लता मंगेश करके निधन के बाद यादों में खोई आशब होसले शेयर की अमोल तस्वीर गुम है किसी के प्यार में की एक्ट्रेसिव किशोरी रहड़ी का हुआ एक्सिटेंडर ट्रक से टक कराई कार स्वर कोखिला लता मंगेश करको दिलीब कुमार मानते थे अपनी छोटी बेहन साहरा बानो बोली मेरे लिए एक बुरा दिन शारुक खान से आमिर खान तक लता मंगेश करको अंतिम विदाई देने नम आखों से पहुचे इस सितारे पांच मिनट की 25 खबरों में फिलहाल लिता ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टिवी आप देख रहे हैं प्राइम